नमस्कार, मैं वीरेश कुमार, हिंदी रिसोर्स पर्सन, भारतीय भाषा संस्थान मैसूर से आप सभी दर्शकों और विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं आठवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तक, हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा भाग तीन से एक बहुत ही रोचक पाठ को लेकर उपस्थित हुआ हूँ, जिसमें लेखक ने नौका पर की गई अपनी विश्व यात्रा का वर्णन किया है और इस पाठ का शीर्षक है Sagar Yathra. छात्रों, हिंदी में रेखाचित्र, संस्मरण और यात्रा वृत्तांत ये मिलती जुलती विधाएँ हैं। रेखाचित्र में लेखक व्यक्ति, वस्तु या स्थान विशेष का खाका खींचता है। संस्मरण में अपने स्मृति के आधार पर अपने जीवन की घटनाओं का वर्णन करता है और यात्रा वृत्तांत में लेखक स्मृति के आधार पर अपनी की गई यात्राओं का वर्णन करता है, जिसमें व्यक्ति, स्थान और वस्तुएँ भी शामिल हो जाती हैं। इसीलिए कहा गया है कि यात्रा वृत्तांत में हमें रेखा चित्र और संस्मरण इन दोनों विधाओं के तत्व मिलते हैं। आज हम जिस पाठ को पढ़ने जा रहे हैं उसके लेखक कर्नल टीसीएस चौधरी हैं और इसका हिंदी अनुवाद श्री ब्रजमोहन गुप्त ने किया है। इस पाठ का शीर्षक है Sagar Yathra. इस पाठ के मूल लेखक कर्नल टीसीएस चौधरी भारतीय सेना के इंजीनियरिंग कोर के सदस्य थे और वे एक दस सदस्यीय दल के साथ तृष्णा नामक नौका पर सवार होकर विश्व की यात्रा पर गए थे। इन्हें नौकायन का आचार्य भी कहा जाता है। उन्नीस सौ उनसठ में कर्नल चौधरी राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खड़कवासला के छात्र थे। वहीं उनका नौकायन से परिचय हुआ और उन्होंने कई छोटी-छोटी यात्राएं की, जिन अनुभवों के आधार पर उन्हें इस विश्व यात्रा के लिए चुना गया था।
यह भारत के लोगों द्वारा की गई नौका पर पहली विश्व भ्रमण की यात्रा थी। इसी के अनुभवों को आधार बनाकर उन्होंने अपना यह संस्मरण लिखा है, जो हमारे प्रस्तुत पाठ के रूप में आज हमारे सामने है। इस पाठ के अध्ययन के बाद हमारे छात्रगण पाठ के आदर्श वाचन की शैली से अवगत हो सकेंगे। इस अध्याय में आए नए शब्दों के अर्थ जान सकेंगे और उन शब्दों का वाक्य में प्रयोग करना सीखेंगे तथा इस पाठ में लेखक द्वारा अपनी विश्व भ्रमण की के अनुभवों को जान सकेंगे और उन्हें अपने शब्दों में व्यक्त कर सकेंगे। भारतीय नौकायन के शानदार इतिहास से अवगत हो सकेंगे और देश का मान सम्मान बढ़ाने में हमारे खिलाड़ियों की क्या भूमिका होती है, इसको जान सकेंगे। इसके बाद हमारे छात्र यह जान सकेंगे कि हमारे सैनिक देश की सुरक्षा करने के अतिरिक्त और क्या-क्या ऐसे कार्य करते हैं जिससे हमारे देश की प्रतिष्ठा और उसका मान सम्मान बढ़ता है। तो बच्चों, आइए अब इस पाठ का आदर्श वाचन शुरू करते हैं। छठा पाठ, Sagar Yathra। दस भारतीयों ने एक नौका में दुनिया का चक्कर लगाया था। उस नौका का नाम तृष्णा था। यह पहला ऐसा भारतीय अभियान था जो विश्व यात्रा पर निकला था। उसी दल के एक सदस्य के यात्रा वर्णन के कुछ अंश। नौका पर जीवन। नौका पर जीवन अति व्यस्त था। हमारे पास स्वचालन की व्यवस्था नहीं थी, अतः तृष्णा के चक्के व्हील चौबीसों घंटे संभालने के लिए आदमियों की जरूरत थी। हम हर घंटे बाद चक्का संभालने का काम बदलते। एक चक्का संभालता तो दूसरा जहाजों, द्वीपों और व्हेल मछलियों पर नजर रखता।
जो लोग चौकसी से हटते, वे अपने कपड़े बदलते, खाना खाते, पढ़ते, रेडियो सुनते और अपनी ड्यूटी के अन्य कार्य जैसे रेडियो की जांच, इंजन की जांच तथा व्यंजन सूची के अनुसार भोजन बनाने के लिए राशन देने का काम निपटाते। एक सदस्य मां की भूमिका मदर वॉच निभाता। उसे खाना पकाने, बर्तन मांजने, शौचालय की सफाई जैसे काम करने पड़ते ताकि नौका स्वच्छ रहे। मां की भूमिका बारी बारी से सबको करनी पड़ती। एकमात्र यही ड्यूटी ऐसी थी जिसके बाद आदमी पूरी रात आराम कर पाता। पाँच दिनों में केवल एक बार बारी आती और यदि मौसम ठीक रहता तो नींद आ पाती। इस कठिन दिनचर्या के कारण शतरंज खेलने के लिए या किसी और मनोरंजन के लिए समय ही नहीं मिलता था और न ही बोरियत के लिए वक्त था। व्यस्तता खूब थी। दिन में एक बार हम नौका पर खुशी का घंटा बिताते। अभियान दल के सभी सदस्य शाम चार बजे डेक पर आ जाते और एक घंटा मिलजुल कर बिताते। मदर वॉच अधिकारी सबके लिए उनकी इच्छा अनुसार चाय कॉफी बनाता या शीतल पेय देता। वह कुछ नाश्ता भी बनाता। पानी की समस्या। एक बार बौछार आई, मैं बाहर को भागा, अपना शरीर तर किया और शरीर तथा बालों में साबुन लगा डाला। आकाश में बादल जमकर छाए थे और मुझे विश्वास था कि कुछ देर में पानी बरसेगा। अचानक वर्षा थम गई। मैंने पाँच मिनट और फिर दस मिनट तक प्रतीक्षा की, लेकिन वर्षा का नामो निशान नहीं था।
साबुन की चिपचिपाहट और ठंडक के कारण समुद्री पानी में नहाने का फैसला किया। यह सबसे गलत काम था। गंदगी, साबुन और समुद्री जल ने मेरे शरीर पर एक मोटी, चिपचिपी और खुजलाहट वाली परत जमा दी, जो आसानी से छूटती नहीं है। मुझे उस परत को छुड़ाने के लिए कंघी और ब्रश का सहारा लेना पड़ा। छाती, हाथ और पैरों पर उन्हें फेरने से ही छुटकारा मिला। नैतिक शिक्षा यही है कि जब नौका पर स्नान करना हो तो अपने पास पर्याप्त पानी रखो या विशेष समुद्री जल साबुन का प्रयोग करो। समुद्री जल में साधारण साबुन का प्रयोग मत करो। नौका पर पहनने के लिए केवल दो जोड़ी कपड़े होने के कारण हमें उन्हें बार बार धोना पड़ता। नौका पर कपड़े सुखाने के लिए हमने उसके चारों ओर एक तार बाँध रखा था, जिसमें हम क्लिप लगाकर कपड़े सुखाते। तेज हवाओं के कारण अथवा पाल की रस्सियाँ बांधते समय कभी-कभी कपड़े गायब भी हो जाते थे। तूफानों का सामना। हम सब इस अभियान के खतरों को जानते थे। हमें यह भी ज्ञात था कि शायद हम कभी वापस न लौट सकें। शुरू में ही हमें खराब मौसम का सामना करना पड़ा। हम रुकना नहीं चाहते थे, इसलिए मरम्मत का काम चलती नौका में ही करने की ठानी। कैप्टन ऐसे मौसम में 25 मीटर ऊँचे मस्तूल पर चढ़े और उन्होंने एंटीना की मरम्मत की। यदि थोड़ी सी भी असावधानी हो जाती तो वे आसानी से मस्तूल से टपक कर समुद्र की गहराइयों में समा सकते थे। मेडागास्कर के पास एक तूफान आया और 12 मीटर ऊँची समुद्र की लहरें हमारी नौका पर टूट पड़ी और उसे पानी से भर दिया।
अभियान दल के सदस्य अनेक बार समुद्र में गिर गए, लेकिन सौभाग्य से उन्हें वापस नौका पर खींच लिया गया, क्योंकि उन्होंने नौका से जुड़ी रस्सियों को अपनी बेल्ट से बाँध रखा था। केप ऑफ़ गुड होप का चक्कर लगाते समय भी हम खतरनाक तूफ़ान से टकराए। हवा की गति थी 120 किलोमीटर प्रति घंटा और समुद्री लहरों की ऊंचाई 15 मीटर। हर क्षण मौत को आमंत्रण दे रहा था। हम केप से पाँच किलोमीटर दूर बह गए। हमें लगा कि हमारी नौका किसी चट्टान से टकराकर चूर चूर हो जाएगी। हमने अपने जीवन रक्षक उपकरण खो दिए। रेडियो सेट बेकार हो गया। एरियल टूट गए और पूरी दुनिया से अगले पंद्रह दिनों के लिए हमारा रेडियो संपर्क टूट गया। भारतीय समाचार पत्रों ने खबर छाप दी कि तृष्णा लापता है, जिस कारण हमारे परिवारजन और मित्रगण बुरी तरह घबरा गए। एक दल हमारी तलाश में भेजा गया, लेकिन वह असफल होकर लौट गया। अनुभव बढ़ने के साथ हम नौका को निश्चित राह पर बनाए रखने में सफल रहे। मुंबई वापसी। प्रथम भारतीय नौका अभियान दल विश्व की परिक्रमा कर चौवन हजार किलोमीटर की दूरी मापकर 470 दिन की ऐतिहासिक यात्रा के बाद 10 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को 6 बजे मुंबई बंदरगाह पहुँचा। जैसे ही तृष्णा के 10 सदस्यीय अभियान दल ने गेटवे ऑफ इंडिया की सीढ़ियों पर कदम रखे, भीड़ खुशी से चिल्ला उठी, आतिशबाजी छोड़ी गई, बंदूकें दागी गईं और हमारे स्वागत में सायरन बजाए गए। हम में से कई अपने परिवारों से साढ़े पंद्रह माह से बिछड़े हुए थे। आपका स्वागत है, स्वागत है पापा, हमें आपकी याद आती थी। जैसे प्ले कार्ड थामे हमारे बच्चों ने हमें सचमुच रुला दिया। लेकिन यहाँ केवल हमारे परिवार ही स्वागत में नहीं खड़े थे, बल्कि पूरा गेटवे ऑफ इंडिया मित्रों और शुभ चिंतकों से अटा पड़ा था।
10 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को तृष्णा पर फ़र्स्ट डे कवर और स्मारक टिकट जारी किए गए। उसके बाद तृष्णा को खींचकर पानी से बाहर निकाला गया और रेल के दो वैगनों पर लादा गया ताकि गणतंत्र दिवस परेड में उसे शामिल किया जा सके। तृष्णा छह दिनों में दिल्ली पहुँच गई, किंतु हमारी समस्याएँ समाप्त नहीं हुई। उसे उतारने के लिए लंबी भुजा वाली क्रेन चाहिए थी। दिल्ली की व्यस्त सड़कों पर नौका ले जाने के लिए न केवल वृक्षों की डालियाँ छांटनी पड़ी, बल्कि बिजली और टेलीफोन के तारों को भी ऊँचा उठाना पड़ा। पूरी रात मेहनत करने के बाद हम जैसे जैसे 23 जनवरी को परेड की फुल ड्रेस रिहर्सल के लिए झांकी तैयार कर सके। गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेने वाली तृष्णा की झांकी अब तक बनी सबसे बड़ी झांकियों में से एक थी। यह पहला अवसर था जब हम में से किसी ने गणतंत्र दिवस परेड में भाग लिया था। हम सेना की टुकड़ी के अंग थे और 26 जनवरी को जब हम राजपथ से गुजरे तो हमारा तालियों से जोरदार स्वागत हुआ। Sagar Yathra की साहसिक एवं संघर्षपूर्ण स्मृति आज भी हमें रोमांचित कर देती है। टी सी एस चौधरी, अनुवाद बृजमोहन गुप्त। तो देखा बच्चों, आज का यह पाठ कितना रोचक और ज्ञानवर्धक था। अब आइए इसके कुछ नए शब्दों के अर्थ जानते हैं और यह भी सीखते हैं कि उन शब्दों का वाक्यों में किस प्रकार से प्रयोग किया जाए। शब्दार्थ एवं वाक्य प्रयोग। पहला शब्द है अभियान। इसका अंग्रेजी में इसको ऑपरेशन या एक्सपेडिशन कहा जाता है। अभियान का मतलब है किसी बड़े लक्ष्य की प्राप्ति के लिए शुरू किया गया कार्य या शुरू की गई कोई गतिविधि, उसे ही अभियान कहते हैं। वाक्य प्रयोग इस प्रकार होगा, तृष्णा नामक नौका पर सवार होकर लेखक विश्व परिक्रमा के अभियान पर निकले।
स्वचालन, अर्थात अपने आप चलना, जिसे अंग्रेजी में ऑटोमेशन कहते हैं। इसका वाक्य प्रयोग इस प्रकार हो सकता है, आजकल कारखानों में उत्पादन स्वचालित मशीनों द्वारा होता है। अगला शब्द है चौकसी, मतलब सजगता या पहरेदारी। अंग्रेजी में इसको विजिल कहते हैं। इसका वाक्य प्रयोग इस तरह से हो सकता है कि रात के समय ज़्यादा चौकसी की ज़रूरत होती है। पाल, नाव के मस्तूल के सहारे टांगा जाने वाला मोटा कपड़ा जिस पर हवा का दबाव पड़ने से नाव या जहाज गतिशील होता है। इसके लिए अंग्रेजी शब्द है सेल। वाक्य प्रयोग होगा, बिना मोटर वाली नाव पाल के सहारे चलती है। तृष्णा मतलब गहरी प्यास, बहुत ज़्यादा प्यास। अंग्रेजी में इसके लिए शब्द है थ्रस्ट। वाक्य प्रयोग होगा, बहुत अधिक प्यास लगे तो उसे तृष्णा कहते हैं। द्वीप, द्वीप के लिए अंग्रेजी शब्द है आइलैंड। यह समुद्र या नदी के बीच बीच में उभरी हुई धरती को द्वीप कहते हैं। वाक्य प्रयोग देखें, श्रीलंका भारत का पड़ोसी द्वीप है। बोरियत, अंग्रेजी में कहते हैं गेटिंग बोर। बोरियत का अर्थ है ऊब। वाक्य प्रयोग होगा, एक ही काम करते करते हमें बोरियत हो जाती है। अगला शब्द है बंदरगाह, जिसका मतलब है समुद्र के किनारे का वह स्थान जहां जहाज रुकते हैं। इसको अंग्रेजी में पोर्ट कहते हैं। वाक्य प्रयोग होगा, मुंबई एक बड़ा बंदरगाह है। आतिशबाजी, ये पटाखे, छुरछुरी, रॉकेट आदि जो दिवाली में या किसी और खुशी के मौके पर छुड़ाते हैं उसे आतिशबाजी कहते हैं। अंग्रेजी शब्द है इसके लिए फायरवर्क्स। वाक्य में प्रयोग कुछ इस तरह हो सकता है, दिवाली में हम खूब आतिशबाजी करते हैं। प्ले कार्ड, इसका अर्थ है इश्तेहार या विज्ञापन। एक तख्ती जिस पर कोई चीज लिखकर दिखाते हैं उसे प्ले कार्ड कहते हैं। और अंग्रेजी शब्द है, अंग्रेजी ही प्ले कार्ड ही अंग्रेजी ही शब्द है। इसका वाक्य प्रयोग कुछ इस तरह हो सकता है, सभी बच्चों के हाथों में प्ले कार्ड थे। यात्रा के मुख्य बिंदु या सारांश।
इसमें भारतीय सेना के इंजीनियरिंग कोर के सदस्यों द्वारा तृष्णा नामक नौका पर सवार होकर की गई विश्व भ्रमण की यात्रा का सारांश दिया गया है। यह यात्रा एक वर्ष, तीन महीना और तेरह दिन में पूरी की गई। इस यात्रा के दौरान दल के सदस्यों का जीवन अत्यंत ही व्यस्त था। हर व्यक्ति का कार्य अलग-अलग बटा हुआ था। एक व्यक्ति का काम था समुद्र में चलने वाले अन्य जहाज़ों, उसमें पाए जाने वाले द्वीपों और व्हेल मछलियों पर नज़र रखना, ताकि नौका को उनसे टकराने से रोका जा सके। इसके अलावा इंजन की देखभाल, खाना बनाने, बर्तन धोने और शौचालय की सफ़ाई करने के कामों की ड्यूटी लगती थी। इस नौका यात्रा दल के सभी सदस्य शाम को एक घंटा डेक पर आकर मनोरंजन में बिताते थे। इस पाठ में समुद्री यात्रा के दौरान घटने वाली घटनाओं और उसके प्रति बरती जाने वाली सतर्कताओं का परिचय दिया गया है। इस यात्रा में कदम कदम पर खतरे थे और सबसे बड़ा खतरा था तूफान का, क्योंकि तूफान के समय हवा की रफ्तार 120 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो जाती थी। ऐसे में यात्रा दल के सदस्यों के समुद्र में गिर जाने का खतरा रहता था और कई बार ऐसा हुआ भी। इसके अलावा नौका के डूब जाने, किसी चट्टान से टकराकर टूट फूट जाने अथवा अपने रास्ते से भटक जाने का खतरा भी होता था। लेकिन अंततः यह यात्रा सफल रही। इसके बाद नौका पर विश्व परिक्रमा करने वाले लोगों में, देशों में भारत का नाम भी जुड़ गया। हमारे देश के रोमांचक खेलों के इतिहास में यह एक महत्वपूर्ण घटना है।
यात्रा वर्णन कला। इस यात्रा वर्णन में हम पाते हैं कि इसमें रेखा चित्र, संस्मरण और डायरी जैसी विधाओं का मिला जुला रूप प्रस्तुत किया गया है। इसकी भाषा सरल, सहज और सटीक है। घटनाओं का वर्णन इस तरह से किया गया है कि पूरा दृश्य हमारी आँखों के सामने साकार हो जाता है। यह किसी लेखक की एक बहुत बड़ी सफलता है। अब रचना के व्याकरणिक बिंदुओं के तहत हम इसकी भाषा और शैली की चर्चा करेंगे। यद्यपि यह एक अनुवाद है, फिर भी इसे पढ़ने पर ऐसा लगता है कि मानो मूल रूप में हिंदी में ही लिखी गई हो। इस यात्रा वर्णन का महत्व। इस यात्रा से हमारे देश का नाम दुनिया भर में ऊंचा हुआ। यह यात्रा भारतीय सेना के सदस्यों द्वारा की गई थी, जिससे हमारे सैनिकों का मनोबल ऊंचा हुआ और आम जनता में अपने सैनिकों के प्रति विश्वास की भावना भी मजबूत हुई। व्याकरणिक बिंदु। व्याकरण की दृष्टि से देखें तो इस रचना में तत्सम, देशज और विदेशज शब्दों का प्रयोग किया गया है, जैसे नौका, चक्कर, चक्के, चौकसी, बर्तन, चिपचिपाहट, बौछार, खुजलाहट, रस्सी, मरम्मत, आतिशबाजी, बंदूक आदि देशज शब्द हैं। इस रचना में स्थान स्थान पर तत्सम शब्दों का प्रयोग किया गया है, जैसे विश्व यात्रा, अतिव्यस्त, स्वचालन, व्यंजन सूची, स्वच्छ, व्यस्तता, शीतल पेय, विश्वास, पर्याप्त, प्रयोग, सौभाग्य, जीवन रक्षक उपकरण, परिवारजन, मित्रगण, ऐतिहासिक आदि तत्सम शब्द हैं। विदेशज शब्दों के अंतर्गत अंग्रेजी के शब्दों का ज्यों का त्यों इस्तेमाल किया गया है, जैसे wheel, radio, engine, mother watch, duty, बोरियत, deck, belt, aerial, kilometre, placard, first day cover, Wagon, crane, telephone, full dress rehearsal आदि। इसके अलावा इस रचना में मुहावरों का सीधा प्रयोग तथा मुहावरेदार भाषा का प्रयोग भी किया गया है। जैसे चक्कर लगाना, यात्रा पर निकलना, चक्का संभालना, नज़र रखना, काम निपटाना, भूमिका निभाना, सामना करना, तूफान से टकराना, चूर चूर हो जाना आदि। अभ्यास, गतिविधि या गृह कार्य संबंधी लिंक। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आपको यह पाठ अच्छा लगा होगा। अब आप इस पर आधारित कुछ प्रश्नों के उत्तर देंगे। इस पाठ का मुख्य विषय क्या है तथा इसे आप किस तरह की रचना कहेंगे और क्यों, विचार प्रस्तुत कीजिए। अभियान दल के सदस्य खुशी का घंटा बिताते थे। आप खुशी का घंटा किस प्रकार बिताते हैं और क्यों? दिए गए लिंक पर उपलब्ध यात्रा वृत्तांतों में से किन्हीं दो को पढ़िए और दोनों की विशेषताओं पर आपस में चर्चा कीजिए। www.bbc.com slash Hindi slash India slash two zero one three slash zero nine slash one three zero nine one five underscore Hindi underscore special underscore travelogue underscore A K D. आज के कार्यक्रम में हमने सीखा कि गद्य का वाचन आदर्श ढंग से कैसे किया जाए, पाठ में आए कठिन शब्दों का क्या अर्थ है और उनका वाक्यों में प्रयोग कैसे किया जाए, रोमांचक यात्रा में हुई घटनाओं की जानकारी मिली, भाषा में तरह-तरह के शब्दों के प्रयोग और मुहावरों के प्रयोग से अवगत हुए, देश के लिए इस यात्रा के महत्व से अवगत हुए। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नए पाठ के साथ। तब तक खुश रहिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।